हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो बहुत amazing है, इसे एंड तक देखिएगा। एंड तक देखेंगे तो आप काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ से लेके जाएंगे। ओके दोस्तों, तो दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूँ आपके और हमारे अपने चैनल में। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आती है तो उसे लाइक कीजिएगा, बताइएगा comment करके कैसे लगी, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा देना दोस्तों। ओके दोस्तों, तभी आपको नोटिफिकेशन मिला करेगी हमारी अपकमिंग वीडियोस की और हमको मोटिवेशन मिला करेगी नई नई वीडियोस बनाने की। ओके दोस्तों, वीडियो को करते हैं स्टार्ट। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको Instagram के कुछ बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग्स के बारे में बताऊंगा, जिनके बारे में हो सकता है आपको पता हो या हो सकता है ना भी पता हो। तो आपको क्या करना है, अपना Instagram अकाउंट खोल लेना है। जैसे कि ये मेरा Instagram अकाउंट है। ओके दोस्तों, फॉलो करना चाहे तो इनके साथ फॉलो कर सकते हैं। मेरे दो अकाउंट हैं, दोनों में से कोई सी भी आप फॉलो कर सकते हैं। ओके दोस्तों, दोस्तों एक अकाउंट मेरा ये विकीपीडिया ऑफिशियल वन के नाम से, एक मेरा विकीपीडियन के नाम से है, उसे फॉलो करना चाहें तो कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो चलिए दोस्तों सेटिंग स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको आपकी प्रोफाइल पे आ जाना है। ऊपर आपको हैमबर्गर मेन्यू दिख रहा है लेफ्ट राइट अपर कॉर्नर पे, यहाँ पे क्लिक करना है और सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे आपको प्राइवेसी का ऑप्शन दिख जाता है। प्राइवेसी के ऑप्शन में आने के बाद आपको बहुत सारी सेटिंग आपको मिल जाती हैं जो शायद आप यूज़ करते भी हैं और बहुत सारे लोग यूज़ नहीं करते। ओके दोस्तों, दोस्तों आपने देखा होगा बहुत सारे लोग अपने अकाउंट को प्राइवेट बना के रखते हैं। प्राइवेट यानी कि कोई भी आपकी फ़ोटो नहीं देख सकता अनटिल अनलेस आपने उस बंदे को फॉलो किया हो और उसने फॉलो रिक्वेस्ट आपकी एक्सेप्ट नहीं की हो। ओके दोस्तों, यानी कि अगर मैं इसको ऑफ़ कर दूंगा तो हर कोई मेरी प्रोफाइल को चेक कर सकता है, मेरी सिर्फ लिंक से जो भी मेरा यू जो भी मेरा यूज़र नेम है उससे सर्च कर सकता है। ओके दोस्तों, और मेरी सारी चीज़ें देख सकता है। अभी ये प्राइवेट अकाउंट है तो वो मेरी प्रोफाइल खोल सकता है, लेकिन मेरी जो फ़ोटोज़ पोस्ट मैंने डाले उनको नहीं पढ़ सकता, ना देख सकता। ओके दोस्तों, वो मुझे फॉलो करेगा, मैं उसकी ये रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करूँगा, देन तभी वो चेक कर पाएगा। दूसरा ऑप्शन आ जाता है comment का। comment के ऑप्शन में आने के बाद आपको यहाँ पे दिख जाते हैं ऐसी सेटिंग जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। ब्लॉक comment फ्रॉम, आपको कुछ लोग परेशान करते हैं Instagram पर, लेकिन आप उन्हें डायरेक्टली ब्लॉक नहीं कर सकते, पर आप उनके comment को ब्लॉक कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो ब्लॉक comment from people zero लिखा हुआ है, आप सर्च कीजिए, जिस भी बंदे को सर्च करना उसके comment यहाँ से ब्लॉक कर दीजिए। फिल्टर करने हैं ऑफेंसिव comment. ऑफेंसिव comment यानी कि कुछ लोग comment करते हैं फालतू के, आप उस बंदे के comment को भी डिलीट नहीं कर सकते, लेकिन आप चाहें तो उसके ऑफेंसिव comment को डिलीट कर सकते हैं। यहाँ पे जाके इसको ऑन कर दीजिएगा। Instagram अपने अपने अकॉर्डिंगली फ़िल्टर करेगा उस चीज़ को। ओके दोस्तों, और अगर वो ऑफेंसिव लगेगा तो उसे हटा देगा। अगर इन केस Instagram उसको फ़िल्टर अच्छी तरीके से नहीं कर पा रहा है तो यहाँ मैनुअल फ़िल्टर का ऑप्शन भी है। जैसे कि आप वो आपको कुछ गाली वगैरह देता है और आप उस गाली से रिलेटेड कुछ वर्ड्स यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। ओके दोस्तों, और उन सब चीज़ों को यहाँ पे मैनुअली फ़िल्टर कर सकते हैं। ओके दोस्तों, नीचे वाला ऑप्शन भी फ़िल्टर के लिए ही दिया गया है, filter most reported words. Okay दोस्तों, बैक आ जाते हैं दोस्तों। इसके अलावा टैग का ऑप्शन दे रखा है, बहुत सारे लोग आपको टैग करते हैं या फिर आप टैग करते हैं बहुत सारे लोगों को, तो यहाँ पे ऑप्शन है कि अलाउ टैग्स फ्रॉम, सब आपको अलाउ कर सकते हैं अगर एवरीवन पे है ये। पीपल यू फॉलो, जिनको आप फॉलो करते हैं वही आपको अलाउ कर सकते हैं या फिर नो वन। ओके दोस्तों, चाहे तो आप मैनुअली अप्रूव टैग्स कर सकते हैं, यानी कि आप जिन लोगों को मैनुअली सेलेक्ट करेंगे वही आपको टैग कर पाएंगे। बैक आके दोबारा मेंशन पे आ जाते हैं। मेंशन का ऑप्शन बहुत इंपॉर्टेंट है Instagram पे, हर कोई आपको मेंशन कर सकता है, ये डिपेंड करता है इस सेटिंग पर। अगर एवरीवन है तो हर कोई कर सकता है। पीपल यू फॉलो है, यानी कि जिनको आप फॉलो करेंगे तो वही कर पाएंगे मेंशन, और नो वन पे कोई नहीं कर पाएगा। फिर से बैक आ जाते हैं। स्टोरी का ऑप्शन, स्टोरी तो बहुत सारे लोग लगाते हैं, आपको पता होगा Instagram में स्टोरी का ऑप्शन होता है। तो यहाँ पे स्टोरी हाइड स्टोरी फ्रॉम, अगर आपको हाइड करनी है किसी की स्टोरी, ओके दोस्तों, आप चाहते हैं उसकी स्टोरी ना दिखे तो जीरो पीपल पे जाके आप कर सकते हैं। ओके दोस्तों, क्लोज फ्रेंड पे जाके आप क्लोज फ्रेंड चूज़ कर सकते हैं, जो भी आपको आप किसी को भी अगर बताना चाहते हैं, मतलब कहने का ये है कि आपके अकॉर्डिंग ये क्लोज फ्रेंड है तो आप उसको क्लोज फ्रेंड में ऐड कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अलाउ मैसेज रिप्लाई, ये ऑप्शन है, ये डिपेंड करता है आपकी इस सेटिंग पर, योर फॉलोअर्स पे, फॉलोअर्स यू फॉलो बैक, या फिर इसे ऑफ करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। ओके दोस्तों, choose who can reply to a story, आपकी स्टोरी पे कौन रिप्लाई कर सकता है ये भी आप डिपेंड करता है। ओके दोस्तों, saving, save to gallery, save story to archive, gallery पे करेंगे तो गैलरी में जाके आपकी स्टोरी सेव हो जाएगी, आर्काइव करना चाहते हैं तो आर्काइव हो जाएगी। ओके दोस्तों, शेयरिंग का ऑप्शन है अलाउ रीशेयरिंग टू स्टोरी, आपकी जो स्टोरीज है उनको रीशेयरिंग होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, ये यहाँ पे डिपेंड करता है। ओके दोस्तों, अलाउ शेयरिंग ये दूसरा ऑप्शन है इसका। ओके दोस्तों, तीसरा ऑप्शन है आपकी जो स्टोरी है वो फेसबुक पे होनी चाहिए नहीं, आप शेयर करना चाहते हैं या नहीं, जैसा कि नीचे लिखा हुआ है automatically share photos and videos from your story to your Facebook story. Okay दोस्तों, फेसबुक स्टोरी पे वो ऑटोमेटिकली शेयर हो जाएगा। देन दोस्तों गाइड का ऑप्शन है, गाइड के ऑप्शन पे जाके आप यहाँ पे चेक करते हैं allow others to use your post. इसमें क्या होगा, आप दूसरे लोगों को अलाउ कर रहे हैं आपके पोस्ट को यूज़ करने के लिए। ओके दोस्तों, एक्टिविटी स्टेटस एक ऐसी चीज़ है जो आपकी बारे में बताएगी, जैसा कि यहाँ लिखा हुआ है allow account that you follow and anyone you message to see when you were last seen. Last activity के बारे में ये जैसे कि बताता है, उस एक्टिविटी को यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। ओके दोस्तों, एक ऑप्शन है मैसेज का। मैसेज के ऑप्शन में जाके जैसा कि आपने देखा हो दोस्तों, आप बहुत सारे लोगों को मैसेज करते हैं लेकिन हर कोई आपका रिप्लाई नहीं करता, जो कि उनकी सेटिंग इस तरीके से यहाँ पे रहती है। ओके दोस्तों, पोटेंशियल कनेक्शन यानी कि your followers on Instagram request पे डिपेंड करेगा। ओके दोस्तों, फेसबुक फ्रेंड और people you have chat to a messenger, यहाँ पे जाके आप सेट कर सकते हैं चैट मैसेज रिक्वेस्ट या डोंट रिसीव रिक्वेस्ट। ओके दोस्तों, तो ये सारी चीज़ें जितनी भी होती हैं ये किसी ना किसी सेटिंग पे डिपेंड होती हैं, जो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। ओके दोस्तों, इसके अलावा यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख जाते हैं कुछ रेस्ट्रिक्टेड अकाउंट, कुछ अकाउंट को आप रेस्ट्रिक्ट करना चाहते हैं अपने अकाउंट से तो वो यहाँ पे जाके कर सकते हैं। ओके दोस्तों, यहाँ पे जाके आपको दिख जाते हैं, कंटिन्यू कर सकते हैं। ब्लॉक करना चाहते हैं तो ब्लॉक वाले आपको यहाँ शो हो जाएंगे जितने भी लोग आपने ब्लॉक किए हैं। ओके दोस्तों, म्यूटेड अकाउंट दिख जाएंगे और अकाउंट जिनको आप फॉलो करते हैं वो आपको यहाँ दिख जाएंगे। ओके दोस्तों, दोस्तों मैंने पाँच मिनट के अंदर Instagram की बहुत सारी बेहतरीन सेटिंग्स के बारे में आपको बता दिया है। इनकेस अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी amazing टिप्स और ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।